दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, लोकल पैसेंजर को एक अगस्त से मिलेगी सहूलियत, फिर से ट्रैक पर दौड़ेगी पटना सासाराम और गया जमालपुर समेत छह जोड़ी स्पेशल पैसेंजर ट्रेनें। जी हां, लोकल पैसेंजर को अब फिर से सहूलियत मिलने जा रही है। कोरोना काल में बंद हुई पैसेंजर ट्रेनें फिर से ट्रैक पर दौड़ेगी। कुल छह जोड़ी स्पेशल पैसेंजर ट्रेनों की सेवा को पूर्व मध्य रेलवे बहाल करने जा रहा है। पटना सासाराम और गया जमालपुर समेत स्पेशल पैसेंजर ट्रेनों की सेवा एक अगस्त से चालू कर दी जाएगी। इस संबंध में बुधवार को पूर्व मध्य रेलवे की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। एक अगस्त से जिन पैसेंजर ट्रेनों को शुरू किया जाएगा उसमें ट्रेन संख्या zero three six double one Patna Sasaram passenger special train, zero three six one two Sasaram Patna passenger special train, zero three six one six Gaya Jamalpur passenger special train, zero three six one five Jamalpur Gaya special train, zero three six two eight Gaya Kiul passenger special train, zero three six two seven Kiul Gaya passenger special train, zero double three two three Sindri town Dhanbad special train, zero double three two four Dhanbad Sindri town passenger special train और zero double three double one Barwadih Dehri on Sone passenger special train शामिल है। अगली बड़ी खबर, विधेयक में संशोधन का विपक्षी प्रस्ताव गिरा, 21 मतों से सत्ता पक्ष जीता। जी हां, बिहार विधानसभा में सरकार की तरफ से पेश किए गए बिहार अभियंत्रण विश्वविद्यालय विधेयक 2021 में संशोधन को लेकर विपक्ष का प्रस्ताव गिर गया है। विपक्ष ने इस विधेयक में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति के तौर पर राज्यपाल की जगह मुख्यमंत्री सब के खिलाफ संशोधन का प्रस्ताव दिया था। विपक्ष की मांग थी कि मुख्यमंत्री की जगह राज्यपाल को ही कुलाधिपति रहने दिया जाए। विपक्ष ने अपने संशोधन प्रस्ताव पर ध्वनि मत से विभाजन स्वीकार नहीं किया और मत विभाजन की मांग की थी। विपक्ष की मांग के बाद स्पीकर विजय कुमार सिन्हा ने सदन में वोटिंग की प्रक्रिया अपनाई। इस वोटिंग के दौरान संशोधन प्रस्ताव के पक्ष में कुल उननबे वोट आए, जबकि विपक्ष में 110 वोट आए। सत्ता पक्ष के पास 21 वोटों की संख्या ज्यादा थी, लिहाजा विपक्ष का संशोधन प्रस्ताव गिर गया। विधायकों की पिटाई पर भावुक हुए मांझी, बोले विधानसभा में मेरी आखिरी पारी है। जी हां, विधानसभा में विधायकों की पिटाई के मसले पर पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी भावुक हो गए। जीतनराम मांझी तेजस्वी यादव के बाद अपनी बात रखने के लिए सदन में खड़े हुए तो उन्होंने 23 मार्च की घटना पर गहरा अफसोस जताया कि उन्होंने संसदीय जीवन में देखा है। इस दौरान सदन में कई तरह की घटनाएं भी देखी है, लेकिन 23 मार्च को सदन में जो कुछ हुआ वह वाकई उसके पहले कभी नहीं देखने को मिला है। जीतनराम मांझी ने कहा कि यह शायद उनकी आखिरी पारी है। विधानसभा में शायद अगली बार वह ना हो, लेकिन उन्हें इस बात पर अफसोस है।
बड़ी खबर, बिहार में मेडिकल और नर्सिंग कॉलेजों के लिए खुलेगा अलग से यूनिवर्सिटी, विधेयक हुआ पास। जी हाँ, विधानसभा में बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के गठन से संबंधित विधेयक पास हो गया है। इसकी जानकारी देते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं में गुणात्मक परिवर्तन हुआ है। Medical college, paramedical, nursing, GNM समेत ऐसे अन्य सभी संस्थानों की संख्या भी तेजी से बढ़ी है। इनका संचालन समुचित तरीके से करने के लिए इसे विशेष स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का गठन किया जा रहा है। इस विधेयक में तीन संशोधन पेश किए गए हैं, जिन्हें मंजूरी देते हुए सर्वसम्मति से विधेयक पास हो गया है। अगली बड़ी खबर, राजगीर में बनेगा खेल विश्वविद्यालय, खेल के एक्सपर्ट बनेंगे वीसी। इससे संबद्ध सभी कॉलेज में महिलाओं के लिए तैंतीस फीसदी सीटों का होगा आरक्षण। जी हां, बिहार को खेल में बड़ी ताकत बनाने के उद्देश्य से बिहार खेल विश्वविद्यालय बनाने का निर्णय लिया गया है। बिहार खेल विश्वविद्यालय बनाने वाला देश का छठा राज्य होगा। इसके पहले गुजरात, तमिलनाडु, राजस्थान, आसाम और पंजाब में इस तरह का विश्वविद्यालय काम कर रहा है। विधानसभा में कला, संस्कृति एवं युवा मंत्री डॉक्टर आलोक रंजन ने विधेयक पेश किया है। उन्होंने बताया कि स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में खेल से संबंधित डिप्लोमा से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक की पढ़ाई होगी। प्रारंभिक चरण में शारीरिक शिक्षा, स्पोर्ट फिजिक्स, खेल परीक्षण, स्पोर्ट्स मीडिया, खेल प्रबंधन और खेल प्रशासन संबंधित विषयों की पढ़ाई होगी। राजगीर में मुख्यालय होगा और सीएम कुलाधिपति होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजगीर का राज्य खेल एकेडमी इसका एक हिस्सा होगा। ऐसे व्यक्ति को विश्वविद्यालय का कुलपति बनाया जाएगा जिन्हें खेल प्रशासन या खेल प्रबंधन का अनुभव हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी हो। बड़ी खबर, बिहार में बहुत भारी बारिश की चेतावनी, मौसम विभाग ने राज्य सरकार को किया अलर्ट। जी हां, बिहार में लगभग तीन हफ्ते से कमजोर पड़ा मानसून एक बार फिर से सक्रिय हुआ है और सूबे के कई इलाकों में पिछले दो तीन दिनों से बारिश हो रही है। लेकिन इस वक्त जो बड़ी खबर मौसम विभाग के हवाले से आ रही है उसके मुताबिक बिहार में बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र ने राज्य सरकार को अलर्ट लेटर जारी किया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी इस अलर्ट में राज्य के मुख्य सचिव और आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव को इस बात की जानकारी दी गई है कि बिहार के कुछ जिलों में बहुत भारी बारिश अगले कुछ दिनों में होने वाली है, जबकि कई जिलों में भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार बांग्लादेश के ऊपर कम दबाव का एक चित्र बना हुआ है, जिसके कारण उत्तरी पश्चिमी विश्व की स्थिति बनी हुई है। इस वजह से बिहार में बहुत भारी बारिश की आशंका है। मौसम विभाग के अलर्ट में बताया गया है कि उनतीस जुलाई और तीस जुलाई को बिहार के ज्यादातर जिलों में बारिश होगी, जबकि कुछ जिलों में बहुत भारी बारिश का पूर्वानुमान है। भारी बारिश का अलर्ट जिन जिलों में जारी किया गया है वहां एक दिन में लगभग पैंसठ मिलीमीटर बारिश हो सकती है, जबकि भारी बारिश के अलर्ट वाले जिले में एक सौ पंद्रह मिलीमीटर बारिश हर दिन रिकॉर्ड हो सकती है। आपको बता दें कि उनतीस और तीस जुलाई को जिन जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया उसमें नवादा, बांका, जमुई, भागलपुर, गया, मुंगेर, लखीसराय, शेखपुरा, नालंदा, पटना, जहानाबाद, वैशाली, अरवल और औरंगाबाद जिले शामिल है, जबकि कई जिलों में तीस और इकतीस जुलाई को बहुत भारी बारिश का अलर्ट किया गया है। इनमें गया, नवादा, औरंगाबाद, कैमूर, रोहतास, नालंदा और भोजपुर जिला शामिल है।
बड़ी खबर, यूपी में भीषण सड़क हादसे में बिहार के 12 लोगों की मौत, सीएम नीतीश ने जताया दुख, मृतकों के परिजन को दो दो लाख रुपए देने का ऐलान। जी हां, उत्तर प्रदेश में दर्दनाक सड़क हादसे में 18 लोगों की मौत हो गई। मृतकों में बिहार के 12 लोग शामिल हैं। भीषण सड़क हादसा यूपी के बाराबंकी जिले में हुई है, जिसमें 24 से ज्यादा लोग घायल है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस घटना पर दुख जताया है। मुख्यमंत्री ने हादसे में बिहार के रहने वाले मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए देने का ऐलान किया है। इस हादसे में घायल लोगों के समुचित इलाज एवं बिहार लाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार से समन्वय किया जा रहा है। वहीं घटना स्थल पर बिहार सरकार के अधिकारी भी भेजे गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में 1600 अस्पताल भवनों को बनाने का एक साथ होगा टेंडर जारी, मंत्री मंगल पांडे बोले समय पर पूरा होगा काम। जी हां, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में पहली बार 1600 अस्पताल भवनों को बनाने का टेंडर एक साथ किया गया है। इसके तहत प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में पाँच पाँच स्वास्थ्य उपकेंद्र, एक एक अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और 122 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों की मंजूरी दी गई है। इन सभी के निर्माण की समय सीमा पंद्रह महीना है। बड़ी खबर, पटना में सरकारी खर्च पर मुफ्त में होगा इलाज, अगले माह से काम करेगा प्रमंडल का पहला डीआईसी। जी हां, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत श्री गुरु गोविंद सिंह सदर अस्पताल में नवजात से 18 वर्ष तक के बच्चों के इलाज के लिए डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर अगले माह से काम करने लगेगा। पटना प्रमंडल अंतर्गत यह पहला डीआईसी होगा। इस केंद्र के क्रियान्वयन के लिए स्वीकृत डॉक्टर समेत बारह स्वास्थ्य कर्मियों की जगह नौ कार्यरत है। यह जानकारी मंगलवार को डीआईसी की जिला समन्वय डॉक्टर अभिषेक कुमार ने दी है। केंद्र के आवश्यक संशोधन एवं व्यवस्था सुनिश्चित की जा रही है। उन्होंने बताया कि बच्चों के हृदय में छिद्र, आंखों व दंत से जुड़ी गंभीर बीमारियां, टेढ़े हाथ पांव के साथ लगभग अड़तीस प्रकार की शारीरिक एवं मानसिक बीमारियों का इलाज डीईआईसी केंद्र के माध्यम से सरकारी खर्च पर किया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार के किसानों को बड़ी सहायता देने की तैयारी में नीतीश सरकार। जी हां, बिहार के किसानों को नीतीश सरकार बड़ी सहायता देने की तैयारी में है। आंधी बारिश के चलते हुई फसल नुकसान को लेकर नीतीश सरकार ने यह फैसला किया है। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि अत्यधिक बारिश के कारण हुए फसल नुकसान की रिपोर्ट जिलों से फिर मांगी जाएगी। रिपोर्ट के आधार पर आपदा प्रबंधन के मानकों के अनुसार किसानों को हर संभव सहायता दी जाएगी। बुधवार को विधानसभा में यह जानकारी मंत्री ने ललित कुमार यादव, आलोक कुमार मेहता, भूदेव चौधरी व भाई वीरेंद्र के ध्यानाकर्षण के जवाब में दी है। बड़ी खबर, राज्य के सरकारी स्कूलों में अब फिजिकल और हेल्थ ट्रेनर की होगी बहाली, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने की घोषणा। जी हां, बिहार के सभी सरकारी स्कूलों में जल्द ही फिजिकल और हेल्थ ट्रेनर की बहाली होगी। सरकारी स्कूलों में शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशकों के पद पर नियुक्ति का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अब अच्छी खबर है। राज्य सरकार ने जल्द ही इसकी नियोजन प्रक्रिया शुरू करने का फैसला किया है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विधानसभा में इसकी जानकारी दी है। विजय कुमार चौधरी ने कहा कि इसके लिए प्रशासनिक पद वर्ग समिति की सहमति मिल चुकी है। अब अंतिम रूप से नियोजन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। सरकार ने विधानसभा में इस बात की भी जानकारी दी है कि शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशक के संवर्ग में भी आरक्षण की नीति समान रूप से लागू रहेगी। बड़ी खबर, केंद्र सरकार का बड़ा बयान, बच्चों को टीका अगले माह से लगना हो जाएगा शुरू। जी हाँ, कोरोना की संभावित तीसरी लहर में बच्चों के प्रभावित होने की आशंका के बीच राहत भरी खबर है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि अगस्त महीने से किशोरों को टीका लगाने की शुरुआत हो सकती है। सूत्रों के मुताबिक पीएम की मौजूदगी में भाजपा के संसदीय दल की बैठक के दौरान उन्होंने यह जानकारी दी है। हालांकि यह नहीं बताया गया कि कौन सी वैक्सीन लगेगी। मांडविया ने कहा कि सरकार अगले महीने से बच्चों को कोविड नाइन्टीन का टीका लगवाना शुरू कर देगी। साथ ही उन्होंने कहा कि भारत जल्द ही सबसे बड़ा वैक्सीन उत्पादक देश बनने जा रहा है, क्योंकि अधिक कंपनियों को उत्पादन लाइसेंस भी मिलेगा। बड़ी खबर, बिहार में महिलाओं को 730 दिन की शिशु देखभाल छुट्टी जल्द। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने मंगलवार को विधानसभा में घोषणा की कि जल्द ही राज्य के विश्वविद्यालयों में महिला प्रधान अध्यापकों व महिला कर्मियों को सरकार द्वारा घोषित 730 दिनों की शिशु देखभाल छुट्टी दी जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार सरकार महिलाओं की सहूलियत व उनके विकास को लेकर संवेदनशील रही है। दो हज़ार पंद्रह में निर्णय लिया गया कि महिला कर्मियों को दो बच्चों के लिए सात सौ तीस दिनों का शिशु देखभाल अवकाश दिया जाएगा। यह सभी महकमे में लागू होगा। बड़ी खबर, 7 अगस्त को जेडीयू में घर वापसी करेंगे श्री भगवान सिंह कुशवाहा। एलजेपी के टिकट पर लड़ा था विधानसभा चुनाव। जी हां, बिहार सरकार के पूर्व मंत्री श्री भगवान सिंह कुशवाहा घर वापसी करने को तैयार है। श्री भगवान कुशवाहा आगामी 7 अगस्त को जनता दल यूनाइटेड में एक बार फिर से शामिल हो जाएंगे। जेडीयू कार्यालय में पार्टी के बड़े नेताओं के मौजूदगी में उनकी घर वापसी होगी। कुशवाहा की घर वापसी के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हरी झंडी दे दी है। विधानसभा चुनाव के पहले श्री भगवान कुशवाहा जेडीयू में ही थे, लेकिन पार्टी ने उन्हें जगदीशपुर विधानसभा सीट से टिकट नहीं दिया तो नाराज होकर एलजेपी के टिकट पर चुनावी मैदान में उतर गए थे। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू जल्द जारी करेगा जून टीईटी परीक्षा का एडमिट कार्ड, 3 अगस्त से शुरू होगी परीक्षा। जी हां, Indira Gandhi National Open University June term end परीक्षा के लिए जल्द ही प्रवेश पत्र जारी करेगा। संभावना जताई जा रही है कि 3 अगस्त से शुरू होने वाली परीक्षा के लिए इग्नू एडमिट कार्ड किसी भी दिन जारी कर सकता है। प्रवेश पत्र विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot in पर जारी किए जाएंगे। ऐसे में परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र छात्राएं आधिकारिक पोर्टल से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में 2 से ज्यादा बच्चों वाले व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ पाने वाला कानून लागू होना चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।